ताइगर अभी जंदा है लेकिन उस ताइगर को उसके छेत्र यानी मध्यप्रदेश की राजनीती से पीएम मोदी ने बेदखल कर दिया है यानी राज्य की राजनीती से बाहर कर केंद्र में एंट्री करवाई गई है हम बात कर रहे हैं मध्यप्रदेश के 13 साल तक के मुख्यमंत्री रहे शिवराज सिंग चौहान की येने बीजेपी का राश्य उपाध्यक्ष बना कर राज्य से दूर दिल्ली ले आए लोकसभा चौनाओं से पहले पार्टी अध्यक्षा में चाहने उन्हें ये नई जिम्मेदारी सौपी है पूर मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान अब नई पारी खेलेंगे हाला के विधान सभा चौनाओं में पार्टी की हार के बाद उन्होंने कहा था कि वे राज्य की राज्यनिती छोड़ कर केंद्र की राज्यनिती में नहीं जाएंगे उन्होंने कहा था कि मरते दम तक वे प्रदेश के लिए ही काम करेंगे शिवराज सिंग चौहान के लंबे और सफल राजनेतिक सफर में ये नया आयाम जुडने जा रहा है फिलहाल वो इसी होर जिले की बुदानी सीट से विधायक है शिवराज सिंग का जन 5 मार्च 1969 को बुधनी में हुआ था उनकी मा का नाम सुंदर बाई और पिता का नाम प्रेम सिंग शिवराज सिंग की शिक्षा भोपाल में हुई भोपाल के मौडल स्कूल से उन्होंने हायर सेकेंडरी की पढ़ाई पूरी की और फिर बरकतुला विश्विद्याले से फिलोसफी में एमे किया शिवराज सिंग चोहान 29 नौबर 2005 को पहली बार मद्यप्रदेश के मुख्यमंतरी बने वे प्रदेश के सतरों मुख्यमंतरी थे और उन्होंने बाबुलाल गौर की जगाली थी चातर जीवन से ही उन्होंने राजनेती शुरू कर दी मॉडल स्कूल में 1975 से 76 में वे सातर चंग के अध्यक्ष रहे आपातकाल के विरोध के कारण उनको जेल भी भेजा गया उसके बाद 1977-1978 में उन्होंने अखिल भारती विद्यार्थी परिशत जोईन किया और विभेन पदों पर रहे वो भारतीय जन्ता पार्टी के युवा मरुचा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे 1990 में पहली बार बुद्नी विधान सभा से शिवराज सिंग चोहान विधायक बने इसके बाद 1991 में विदीशा संसदी चेतर में पहली बार उनको सांसत चुना गया 1992 से 1994 तक बीजेपी के प्रदेश महा सचीव रहे एक्यारवी लोगसभा में 1996 में विधीशा संसदी चेतर से फिर सांसत चुने गए 1998 में विधीशा से ही तीसरी बार और 99 में चौथी बार सांसत बने 2004 में वैल लगातार पांचुई बार सांसत चुने गए इस बार भी विधीशा के लोगसभा चुनाव लड़ने की चर्चा उनकी जोरो पर है विरोर पूर्ट एमपीता